आज के इस वीडियो में देखिए, आज का हमारा प्रश्न है कि मधुमक्खी पालन की महत्ता एवं उपयोगिता लिखिए। आज के इस वीडियो में हम इस प्रश्न को देखेंगे। तो देखिए, मधुमक्खी पालन की महत्ता एवं उपयोगिता, तो ये आपका कक्षा नवीं विषय विज्ञान का आईएमपी क्वेश्चन में से एक प्रश्न है। तो इस प्रश्न के द्वारा हम समझेंगे कि मधुमक्खी पालन की क्या महत्व है, इसका इसकी क्या उपयोगिता है। तो आइए प्रश्न को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इससे हमें पौष्टिक आहार, स्वास्थ्यवर्धक एवं औषधि गुणों वाला शहद प्राप्त होता है। देखिए, मधुमक्खी पालन से हमें पौष्टिक आहार प्राप्त होता है, स्वास्थ्यवर्धक चीजें प्राप्त होती है, इसके बाद औषधि गुणों वाले हमें शहद प्राप्त होते हैं। नंबर दो देखिए, इससे मोम प्राप्त होता है। हमें इससे क्या प्राप्त होता है? मोम यानी कि शहद, जिसका उपयोग कई प्रोडक्ट के रूप में किया जाता है, जैसे कि औषधि बनाने में, इसके बाद क्रीम बनाने में, वैसलीन बनाने में, और इसके शहद का उपयोग मोमबत्ती बनाने में भी किया जाता है। तो देखिए कि इससे मोम प्राप्त होता है, जिसका उपयोग औषधि, मलहम, क्रीम, पॉलिश, वैसलीन एवं मोमबत्ती बनाने में होता है। इसके बाद देखिए नंबर तीन है कि मधुमक्खी परागण क्रिया में भाग लेकर फसल की पैदावार बढ़ाती है। देखिए, मधुमक्खी के जो छत्ते हैं उन्हें यदि हम खेतों में ले जाकर लगा देते हैं तो जब मधुमक्खियां परागण करती है तो जिससे हमारी जो फसल है उनकी पैदावार में काफ़ी बढ़ोतरी होती है। तो जिससे क्या होता है, हमारी फसल काफ़ी अच्छी होती है और हमें अच्छा मुनाफा प्राप्त होता है। इसके तो देखिए नंबर चार है कि इस उद्योग का संचालन, देखिए उद्योग का संचालन है कि इस उद्योग को कौन-कौन चला सकते हैं। तो देखिए इस उद्योग को निर्धन यानी कि जो गरीब होते हैं वह भी इस उद्योग को अच्छे से चला सकते हैं एवं अल्प शिक्षित ग्रामीण भी कर सकते हैं। अल्प शिक्षित यानी कि कम लिखा पढ़ा कौन कहाँ से हो, ग्रामीण क्षेत्र से हो, वहाँ भी इस उद्योग को कर सकता है। जिनके पास कम पैसे हैं, वहाँ जो गरीब है वह इस उद्योग को आसानी से चला सकता है। तो देखिए आज के इस वीडियो में हमने मधुमक्खी पालन की क्या महत्ता है और इसकी क्या उपयोगिता है देखिए। तो एक बार और हम यहाँ पर रिपीट कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए, पौष्टिक स्वा-, स्वास्थ्यवर्धक एवं औषधि गुणों वाला शहद प्राप्त होता है। नंबर दो, इससे मोम प्राप्त होता है, जिसका उपयोग औषधि, मलहम, क्रीम, पॉलिश, वैसलीन एवं मोमबत्ती बनाने में होता है। नंबर तीन, मधुमक्खी परागण क्रिया में भाग लेकर फसल की पैदावार बढ़ाती है। नंबर चार, कि इस उद्योग का संचालन निर्धन एवं अल्प शिक्षित ग्रामीण भी कर सकते हैं। तो आप अच्छे से बढ़िया से स्क्रीनशॉट लीजिए अब आप इस प्रश्न का और अपनी नोटबुक में इस प्रश्न को अच्छे से नोट कीजिए।